जय श्री राम दोस्तों। तो दोस्तों आज हमारे ट्रेडिंग चैलेंज का डे 19 है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये स्विंग यहाँ तक ही क्यों आई, ये स्विंग यहाँ तक क्यों नहीं आई और हम कैसे पता करते कि ये स्विंग यहाँ तक ही आएगी। और दोस्तों आज जो हमें प्रॉफिट लॉस हुआ है उस ट्रेड के पीछे का हम लॉजिक भी जानेंगे और आज हमने वो ट्रेड क्यों लिया था ना उसके पीछे का लॉजिक भी जानेंगे। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखो आज का मार्केट ना इस जगह पे ओपन हुआ था, हमारा मार्केट है ना, और ऊपर ये हमारा एक रेजिस्टेंस आ रहा था ये वाला। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आपको ना एक जो वो वाला वीडियो पढ़ाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि बड़े प्लेयर कहाँ पर पैसा लगाते हैं ना, उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम बाय तब ही करेंगे जब कोई लास्ट स्विंग टूट जाएगी ना, जैसे कि लास्ट स्विंग ये थी है ना, उसके बाद में एक स्विंग ये थी, तो इसके से पहले वाली स्विंग ये आ गई थी है ना। तो मान लीजिए कि हम बड़ी स्विंग को ले लेते हैं कि ये वाली स्विंग थी यहाँ पर, ठीक है, तो ये स्विंग टूट गई थी, तो अब हम वही ट्रेड लेते, कॉल साइड का ही ट्रेड लेंगे अब, क्योंकि हम पुट साइड का ट्रेड अब अवॉइड करेंगे, नहीं तो अगर हम रैंडम ट्रेडिंग करेंगे कॉल और पुट तो हमें लॉस ही होगा। ठीक है दोस्तों। तो जैसे ही दोस्तों यहाँ से मार्केट ओपन हुआ, ऊपर हुआ, तो जैसे ही दोस्तों ये रैली ऊपर गई है ना, तो मैं रैली में बिल्कुल भी ट्रेड नहीं लेता, चाहे से ये मेरी तरफ से पूरी ही चली जाती, लेकिन मैं रैली में ट्रेड नहीं लेता। उसके बाद में दोस्तों जैसे ही मार्केट एक वीकनेस बताता है, रैली में ऊपर जाने के बाद में एक प्रॉफिट बुकिंग आती है और सेलर डोमिनेट करते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में मार्केट को इस तरीके से नीचे आता है, हमेशा ही यही होता है। तो मार्केट ने ये एक हाई तोड़ा, ठीक है, हाई तोड़ने के बाद में हम फिक्स हो गए थे कि, कि हम अब बुलिश साइड का ही ट्रेड लेंगे। और दोस्तों आज जो मार्केट ये ऊपर गए हैं ना, उसके पीछे का आपको बहुत सारे लॉजिक देखने को सुनने के मिलेंगे कि न्यूज़ है वो है, लेकिन अगर आप प्राइस एक्शन देखोगे ना तो प्राइस एक्शन के हिसाब से देखो ये सपोर्ट था। तो देखो दोस्तों प्राइस एक्शन के हिसाब से ये सपोर्ट था 1 2 3 4 5। तो हर बार मार्केट यहाँ से आ रहा है ऊपर जा रहा है, यहाँ से आ रहा है ऊपर जा रहा है, और आज भी कल ही मार्केट इसको टच कर चुका था और ये लंबी लंबी विक बना दिया था। इसका मतलब था मार्केट यहीं से ऊपर जाएगा और आज हुआ यही भी। अब मुझे नहीं पता कोई न्यूज़ आई है उसकी वजह से गया है या क्यों गया है ना, लेकिन प्राइस एक्शन के हिसाब से तो मामला पूरा यही था। ठीक है दोस्तों, वो मार्केट जब भी ऊपर जाता है ना तो देख लेना आप, एक भी रेड कैंडल ना जब तक क्लोज नहीं देती तब तक आपको एग्जिट भी नहीं होना चाहिए। तो एक भी रेड कैंडल क्लोज नहीं हुई थी, तो अपन वापस से अब अपने टॉपिक पर आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखो दोस्तों आज का जो मैंने ट्रेड लिया था ना, वो ट्रेड मैंने इस कैंडल पर लिया था, ये वाली कैंडल ना, जैसे ही ये वाली कैंडल ओपन हुई थी, ये ग्रीन कैंडल, मैंने इस कैंडल की ओपनिंग पर ही ले लिया था। क्यों ले लिया था? क्योंकि दोस्तों मैंने आपको सिखाया था ना, ये अपना जो वीडियो था ट्रेड लाइन वाला, उसमें मैंने आपको बताया था कि हमें ये कैसे पता चलेगा कि मार्केट ना की लास्ट कैंडल कौन सी है। तो देखो दोस्तों मैंने आपको फिबोनाची में बताया था कि फिबोनाची हमें बताएगा ना कि ये मार्केट की लास्ट कैंडल है, इसके बाद में और 3 4 5 6 7 8 10 जितनी भी रेड कैंडल बननी है ना वो रेड कैंडल अब नहीं बनेंगी। तो फिबोनाची से हमें ये पता चल गया था कि ये ही मार्केट की लास्ट कैंडल है, इसके बाद में और कोई भी दूसरी रेड कैंडल नहीं बनेगी, ठीक है। अगर बनती तो ये कैंडल यहाँ पर क्लोज हो जाती, फिर उसके बाद में और भी बन जाती, लेकिन फिबोनाची यहीं पर बता दिया था कि ये लास्ट कैंडल है और यहाँ से हम कन्फर्म भी हो गए थे कि मार्केट बुलिश है, ठीक है। अब रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से हमने यहाँ पर ट्रेड लिया, इस तरीके से ये हमने ट्रेड लिया था। यहाँ पर जैसे ही ये कैंडल ओपन हुई थी मैंने यहाँ पर ट्रेड ले लिया था, ठीक है। और यहाँ तक का मेरा एसएल था इसका चार रुपये का, और ऊपर ये रजिस्टेंस आ रहा था, ये वाला रजिस्टेंस, ठीक है। वैसे तो मार्केट ना इस रजिस्टेंस को तोड़ के जाता क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड में था, तो हर एक रजिस्टेंस कोई सा भी हो भाई, बड़े से बड़ा, मैंने आपको जो वो सपोर्ट रेजिस्टेंस वाली वीडियो में पढ़ाया था ना, देखो चाहे से ये इतना बड़ा रजिस्टेंस हो या चाहे मार्केट में ये इतना बड़ा रेजिस्टेंस हो, कितना भी बड़ा रेजिस्टेंस हो, मार्केट अप ट्रेंड में हर रेजिस्टेंस को तोड़ेगा, एक भी रेजिस्टेंस ऐसा नहीं बचेगा जो मार्केट नहीं तोड़ेगा। आपको अप ट्रेंड में हमेशा सपोर्ट पर ही एंट्री लेनी होती है, ठीक है। तो मार्केट का ये नेचर है हमेशा से, ठीक है। तो मैंने इस ट्रेड को यहीं पर एग्जिट कर दिया था इस कैंडल ने ऊपर क्लोजिंग देने से पहले। तो देखो दोस्तों, ये फिबोनाची ने हमें बताया था कि ये मार्केट की आखिरी स्विंग है, ये वाली, ठीक है। इसके बाद में अपने को फिबोनाची ने यहाँ पर एक एंट्री दे दी थी, ठीक है। अब अगले अपन देखते हैं कि फिबोनाची अपने को कहाँ कहाँ पर काम करता है। तो एक, एक हो गया, ठीक है। उसके बाद में मैं यहाँ पर एक और ले लेता हूँ, ये दो, ठीक है, मैं लगा लेता हूँ। एक तो अपना यहाँ पर हो गया और एक अपना यहाँ पर हो गया, ठीक है। दो एंट्री हो गई, दोनों सही गई फिबोनाची से। मैं एक और ले लेता हूँ यहाँ पर, एक ट्रेड और एक ट्रेड यहाँ पे हो गया, ठीक है। और तीनों ट्रेड सही गए हैं, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद में जो आखिरी यही स्विंग बनी थी, इसके बाद में और कोई भी स्विंग नहीं बनी। अगर इसके बाद में भी आप फिबोनाची लगाओगे ना तो ये फिबोनाची को तोड़ दिया था, देखो, है ना, ये डायरेक्ट इसको तोड़ दिया था, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में फिबोनाची अब लगा ही नहीं सकते अपन, फिबोनाची का यही एरिया था लास्ट, है ना। तो देखो तीन जगह पर यहीं पर मॉर्निंग में ही तीन जगह पे काम करा फिबोनाची अपना, ठीक है। और जो श्रिंकिंग कैंडल्स है, श्रिंकिंग कैंडल्स कहाँ कहाँ पर बनी है, देखो एक तो यहाँ पर बनी है, एक यहाँ पर बनी है। और दोस्तों मैंने आपको श्रिंकिंग कैंडल्स में बनाया था, अब ये श्रिंकिंग कैंडल्स ना अप ट्रेंड में ये काम नहीं करेगी। देखो ये एक एडवांस टॉपिक है, इसको छोड़ो, इसको कभी बाद में छेड़ेंगे फिर, ये एक एडवांस टॉपिक है, ठीक है दोस्तों। अब अपनी जो गैप डाउन कैंडलस्टिक पैटर्न है वो अपन देखते हैं। ये कैंडल पूरी गैप अप है, है ना, ये गैप डाउन है। और, और अपन देखते हैं ये कैंडल देखो एकदम बिगेस्ट, एकदम गैप डाउन कैंडल भी है और एंगल्फिंग भी है, दोनों ही है, ठीक है। इसके बाद में और कोई भी नहीं है ऊपर, ठीक है दोस्तों। अब देखो दोस्तों ये रेजिस्टेंस है, मार्केट का बिहेवियर देखो, आपका जो गलती है ना वो देखो, पहले मैं आपको आपकी गलतियाँ बताता हूँ। देखो जैसे मार्केट ने ये बनाया, आप यहाँ पे ये बना लोगे, ध्यान से देखना वीडियो को, आपको ये कहीं पर भी सीखने को नहीं मिलेगा। आप यहाँ पर ये दो स्विंग बनी, आप ये सपोर्ट बना लोगे, ठीक है। अब जैसे ही आपने सपोर्ट बनाया, यहाँ पर मार्केट इसको तोड़ा, यहाँ पर लंबी लंबी विक बनाई, विक बनाते ही भाई आप तो कंफर्म हो गए मार्केट तो यहाँ से गिरेगा। और आपको ये दिख गया कि ये एम पैटर्न भी बन गया है, सब कुछ दिख गया। लेकिन भैया मार्केट जब तक एक भी स्विंग नहीं तोड़ेगा, मैंने बड़े प्लेयर वाले वीडियो में बताया था, एक भी स्विंग नहीं तोड़ेगा ना तब तक सेलर आएंगे ही नहीं। मार्केट का नेचर है, मार्केट ये खुद बोलता है। देखो अभी जो मार्केट में स्कैम चल रहा है ना कि बड़े-बड़े जो ट्रेडर है ना उनके भी लॉस हो रहे हैं, वो भी प्रॉफिट दिखा रहे हैं। तो दोस्तों वो देखो, आपको उन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देना, आपको मार्केट के लॉजिक पर जाना है, मार्केट के बिहेवियर पर जाना। देखो यहाँ पर लंबी लंबी विक बनाई, ठीक है, लंबी लंबी विक बता रही थी। देखो मैंने आपको हर वीडियो में बताया था और मैंने आपको उस वीडियो में भी कहा था कि अगर काम ना करे ना तो मेरे को अनसब्सक्राइब कर देना। और मैं इस वीडियो में क्या हर वीडियो में यही बात बोलूँगा कि मेरी स्ट्रेटजी काम ना करे ना तो भाई देखो अनसब्सक्राइब कर देना, अपना तो साफ रूल है यहाँ पे, ठीक है। तो ये लंबी लंबी विक बना रही थी और मैंने आपको उस वीडियो में बताया भी था कि जब तक एक भी स्विंग नहीं टूटेगी ना तब तक सेलर नहीं आएगी। तो देखो ये स्विंग नहीं टूटी, पहली स्विंग ये थी, देखो ये वाली, ये टूटती तब सेलर आते हैं, ये टूटती तब सेलर आते हैं, ये टूटती तब सेलर आते हैं, फिर ये स्विंग टूटती तब सेलर आते हैं, फिर ये टूटती तब सेलर आते हैं, लेकिन एक भी स्विंग नहीं टूटी है। देखो एक भी स्विंग नहीं टूटी है यहाँ पर, है ना। तो एक भी स्विंग आपको ये दिख रही होगी कि ये कैंडल यहाँ पे क्लोजिंग, लेकिन आपको विक के नीचे देखना चाहिए कि विक के नीचे तो क्लोजिंग नहीं की ना, जहाँ से बायर वापस से मार्केट को फोर्स करे, ठीक है। तो यहाँ से लोगों को एम पैटर्न दिखा, कुछ भी दिखा, एंगल्फिंग कैंडल बनाई और एंगल्फिंग कैंडल बनाने के बाद में यहाँ पर सेलर ने वापस इस कैंडल में कोशिश करी कि मार्केट यहाँ से गिर जाए, लेकिन बायर्स ने अच्छे तरीके से एंगल्फ किया और मार्केट वापस से ऊपर चल गया। अब सेलर कब आएंगे, यहाँ पे फिर से एम पैटर्न बनाए और मैंने कहा था कि अप ट्रेंड में एम पैटर्न जो काम करेगा ना वो डाउन ट्रेंड में नहीं करेगा, ठीक है। खतरनाक एम पैटर्न बना, ऊपर गया वापस से मार्केट, और ऊपर जाने के बाद में देखो कि जब तक लास्ट स्विंग नहीं टूटेगी ना तब तक सेलर आएंगे नहीं। तो ये स्विंग नहीं टूटी, सेलर नहीं आए, ये स्विंग नहीं टूटी, सेलर नहीं आए, और ये स्विंग अब टूटी है यहाँ पर देखो, ये स्विंग बनने के बाद में ये टूटी और अब सेलर आ गए हैं यहाँ पर। तो दोस्तों जब तक कोई भी स्विंग नहीं टूटेगी ना तब तक सेलर नहीं आएंगे। करके मार्केट में भी आप देख लो, देखो मार्केट यहाँ से ओपन हुआ, ये स्विंग बनाई हाई, बायर कब आएंगे, जब एक भी स्विंग नहीं टूटेगी, ठीक है। तो ये स्विंग नहीं टूटी बायर आ जाते, ये स्विंग टूटती बायर आ जाते हैं, है ना, ये स्विंग टूटती बायर आ जाते, लेकिन ये स्विंग नहीं टूटी, यहाँ तक मार्केट ने क्लोज ही नहीं किया, ठीक है। उसके बाद में एक ये स्विंग बनी, फिर उसके बाद में अगर इसको माने कि इसको टूटते बायर आ जाएंगे, तो ये टूटते देखो बायर आ भी गए। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, अगर आप कुछ भी लगाओगे कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है, कुछ भी लगाओगे उसके हिसाब से एंट्री लोगे, तो और भी बहुत सी लॉजिक है, लेकिन जो मेन लॉजिक है ना वो तो यही है। तो देखिए दोस्तों अब जो आज का हमें प्रॉफिट लॉस हुआ है ना वो आप देख लो पहले। तो दोस्तों आज हमें नौ सौ सोलह रुपये का प्रॉफिट हुआ था। ये मैंने निफ्टी का सात सितंबर की जो एक्सपायरी है ना उसका उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास का कॉल लिया था, ठीक है दोस्तों। इसकी अभी प्राइस एक सौ इकतालीस पॉइंट पैंतालीस रुपये चल रही है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।